दोस्तो, Swammy ने इंडिया में अपना सेलफी सेंट्रिक फॉन, Swammy Redmi Y1 लांज कर दिया है और इस फॉन का मेन हाइलेटिंग फीचर इसका सेलफी केमरा है जहां आपको सेलफी में 60 मेगापिसल का सेलफी केमरा मिल जाता है और साथ में आपको Selfie Place Light का भी सपोर्ट मिल जाता है जिससे के आप Low Light में अच्छी फोटो ले पाएंगे दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें के हमारे चैनल पे एक giveaway चल रहा है Tenorji का जिसे हम आप में से किसी एक viewer को देने वाले हैं तो बस आप वीडियो को देखिए क्या पता आप ही वो Lucky Winner हो जाएं और आप Tenorji Free में जीच जाएं लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है आप वहां जाके चेक कर सते हैं दोस्तों एक और request है आप लोगों से आप वीडियो को Like नहीं करते हैं तो उन्होंने इस बार सेल्फी के तरफ ध्यान दिया है और उन्होंने लांच कर दिया अपना सेल्फी सेंट्रिक फोन Redmi Y1 और आज दोस्तों हम इसी के प्रोस और कॉन्स के बारे में बात करेंगे लेकिन उससे पहले आपको बता दें इसके Quick Spec तो आपको यहाँ पे दो वेरियंट मिल जाते हैं 3GB RAM और 32GB internal memory के सांद जिसकी प्राइस है 8999 रुपीस और 4GB RAM 64GB internal memory के सांद जिसकी प्राइस है 10999 रुपीस यह आपको आठ नॉमबर से Amazon.in और mi.com पे सेल पे मिल जाएगा और इन में दो कलर वेरियंट अबेलिबल हैं इसके अलावा फोन में आपको 5.5 इंच की HD डिस्पले मिलती है गोरिला गिलास के प्रोटेक्शन के सांथ केमरा की बात करें तो केमरा यहाँ पे आपको मिलता है 13MP का रियर केमरा और 16MP का फ्रेंट केमरा ब्यूटी 3.0 के सांथ जिससे आपकी सेलफी और भी अच्छी होने वाली है यहाँ पे आपको मिलता है Snapdragon का 435 Octa-Code प्रोसेसर फोन आपका रन करता है लेटेस MIUI 9 पे और Android 7 Nougat Out of the Box आपको मिल जाता है इसके इलावा आपको 3808MH की बैटरी मिल जाती है Dedicated Card Slot मिल जाता है 4G Volty Fingerprint Sensor और तरह तरह के Sensor आपको देखने को इस फोन में मिल जाते हैं और इस फोन की जो weight है दोस्तो 153 ग्राम की है दोस्तो अब बात करते हैं इसके Pros और Cons के बारे में तो इस फोन का सबसे पहला जो प्रोस है वो यह है दोस्तों के इसका Selfie Camera जहां आपको 16 Megapixel का Front Camera मिलता है और Flashlight भी और साथ साथ आपको Beauty 3.0 मिलता है Front Camera से जिससे आपकी Selfie काफी अच्छी आने वाली है Normal जो फोन्स होते हैं उन में उन से ज़्यादा अच्छी आपकी Selfie आने वाली है इस फोन में दूसरी Pros की बात करें तो Dedicated Micro Card Slut आपको मिल जाता है जिससे के आप एक सांथ दो SIM Card और एक Memory Card एक सांथ लगा सकें तीसरा जो प्रोस है दोस्तों वो है Gorilla Glass का Protection दोस्तों बहुत सारे Xiaomi के Phonds में यह mention ही नहीं होता है कि Gord zusammen का Protection है यह नहीं है तो यहां पर यह mention नहीं किया गया है कि आपको Gorilla Glass 3 मिलता है 4 मिलता है 5 मिलता है लेकिन यहां पर आपको Gorilla Glass प्रोटेक्षन है तो आप की ईस डिस्पे जो है थोड़ी भहत हिपाज है यह तो रहे कौन्स के बारे हैं दोस्तों आप कॉन्स के बारे में बात करते हैं तो सबसे बड़ी कौन जो इस phone कि मुझे लगती है वह मुझे लगती है इस phone की battery यहां पर 3080 mh की battery धी गही है जहां पर AC price में जब phone launch करते थे वो sawmei वाले तो यहां पे आपको 4000 एमेज की बैटरी देखने को मिलती थी और 4000 एमेज की बैटरी यहां पे दोस्तों आराम से एक दिन तक लास्टिंग कर जाती थी लेकिन यहां पे सवाल है तो यहां पे यहां पे यहां पे यह भी एक कौन ही कह सकते हैं दोस्तों क्योंकि ना फास्ट चार्जिंग है ना ही बैटरी बहुत ज़्यादा है तिसरी अगर कौन की बात करें दोस्तों तो इसका है डिजाइन दोस्तों डिजाइन में कुछ भी नया नहीं है वही पुराना डिजाइन है जैसा कि इस प्राइस में पहले मिलते थे सौमी के फोन्स और यहाँ पर आपको फुली मेटल डिजाइन नहीं मिलता है सिर्फ मेटल लुक मिलता है तो दोस्तों यह थे कौन स्पॉन के मुझे उमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आएगी आप इस वीडियो को जरू लाइक कीजिए सेर कीजिए और हमारे चैनल को करना मत बुलिए और साथी साथ आपको एक और बात बता दे हमारे चैनल को सब्सक्राइब इसलिए ताके हमारे फ्यूचर में आने वाले बहुत सारे गीबवे हैं तो उनको आप मिस ना कर दे और हो सकता है कि फ्यूचर में आप ही हो वो विनर जो फोन हमारे जीत पाएं त मिलते हैं फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई